Hello everyone, welcome to my YouTube channel Infinite Online Classes. Friends, इस वीडियो में हम 7 सितंबर 2020 के करंट अफेयर पर डिस्कस करेंगे और उनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे उनको बताएंगे, इसलिए पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिए। वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय दान दिवस कब मनाया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा 5 सितंबर। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय दान दिवस मनाया गया है। ये क्यों मनाया जाता है? जैसा आप सभी को पता है कि हमारे सभी धार्मिक ग्रंथों में ये बात लिखी हुई है कि दान से बड़ा कोई धर्म नहीं होता है और ये दान का धर्म ही सभी प्राणियों को खुशी देता है और सुखी रखता है। तो इसी दान के महत्व को बढ़ाने के लिए हर साल 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय दान दिवस मनाया जाता है। और इसकी दूसरा रीज़न ये है कि जो मदर टेरेसा है, मदर टेरेसा की पुण्यतिथि भी 5 सितंबर को ही होती है। और आप सब लोग जैसे जानते हैं कि मदर टेरेसा ने अपना पूरा जीवन गरीबों की सेवा भाव में लगा दिया था, तो उनकी पुण्यतिथि को याद करते हुए 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय दान दिवस मनाया जाता है। और 5 सितंबर को ही भारत देश में शिक्षक दिवस भी मनाया जाता है। इस दिन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के अधिकारों को बढ़ाया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा श्रीलंका। श्रीलंका के राष्ट्रपति के अधिकारों में अभी जल्दी में वृद्धि की गई है। हुआ क्या कि श्रीलंका में जो है 20वां संविधान संशोधन हुआ है और उसी 20वें संविधान संशोधन में राष्ट्रपति के अधिकारों को बढ़ा दिया गया है। श्रीलंका की बात करते हैं तो यहाँ का जो प्राचीन नाम है वो है अनुराधापुरा। क्या? अनुराधापुरा श्रीलंका का पुराना नाम है। और इस समय जो है श्रीलंका की राजधानी है जयवर्धनेपुरा। यहाँ की भाषा है सिंघाला और तमिल। और श्रीलंका में जितनी जनसंख्या है उसका 70% वहाँ के बौद्ध धर्म अनुयायी रहते हैं। श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल है वॉलीबॉल। और श्रीलंका भारत का पहला देश है जहां पर महिला प्रधानमंत्री बनी थी। अब यहाँ बात आई पहले प्रधानमंत्री महिला की, तो भारत देश की जितनी भी पहली महिलाएं हैं, पहली शिक्षक, पहली चिकित्सक, जितनी भी पहली महिलाएं हैं उन सबकी वीडियो हमारे जीके की प्लेलिस्ट में है, आप वहां जाकर के उसे देख सकते हैं, क्योंकि जितने भी पहली चीज़ है उसको हर बार एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आईपीएल से हटने का निर्णय लिया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हरभजन सिंह।
अभी जल्दी में हरभजन सिंह ने बताया कि जो आईपीएल हो रहा है, यूएई में जो आईपीएल होगा, उसमें अब हरभजन सिंह पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। और इन, ये जो है, हरभजन सिंह एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ी हैं और ये जलंधर से बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फेसबुक की तरह शॉर्ट वीडियो मेकिंग टूल्स किसने लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा इंस्टाग्राम रील्स। फेसबुक ने अभी शॉर्ट वीडियो मेकिंग एक टूल लॉन्च किया है जो बिल्कुल टिकटॉक की तरह वर्क करता है और इस टूल का नाम है इंस्टाग्राम रील्स। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वाहनों पर लगने वाले जीएसटी में कटौती की है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा प्रकाश जावड़ेकर। अभी जल्दी में प्रकाश जावड़ेकर जी ने जो वाहनों पर जीएसटी लगती है उसको जो है, उसकी जो मात्रा जीएसटी की उसको कम कर दिया, यानी घटा करके उसमें कटौती कर दी। और ये काम किया है प्रकाश जावड़ेकर जी ने। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा प्रकाश जावड़ेकर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ease of doing business ranking में टॉप पर भारत का कौन सा राज्य रहा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश लास्ट ईयर यानी 2019 में ease of doing business ranking में बारहवें नंबर पर था, लेकिन इस बार की यानी 2020 की जो रैंकिंग जारी की गई है उसमें आंध्र सॉरी उत्तर प्रदेश दो नंबर पर पहुंच गया है, सेकंड नंबर पर। तो ये इसने बहुत ही बड़ी कामयाबी को हासिल किया है। हालांकि आंध्र प्रदेश जो है अभी भी पहले नंबर पर ही है और थर्ड नंबर पर है तेलंगाना, मध्य प्रदेश है फोर्थ नंबर पर। तो ये आपको यहाँ ध्यान रखना है। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ की गवर्नर हैं आनंदी बेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है पलाश का पुष्प और यहाँ का राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा और राजकीय पक्षी है सारस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में बाहर किस देश में योगा विश्वविद्यालय की ऑनलाइन कक्षाएं शुरू की गई? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क ही एक ऐसा देश है जो भारत के सिवाय किसी और जगह पर योगा विश्वविद्यालय है और अभी न्यूयॉर्क का जो योगा विश्वविद्यालय है वहाँ पर ऑनलाइन कक्षाएं चलाई जाने लगी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वार्षिक परीक्षाओं के सिलेबस में तीस प्रतिशत तक की कटौती की है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। अभी जल्दी में हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने जो पूरे वर्ष का सिलेबस है उसमें से थर्टी परसेंट कट कर दिया है। एक्चुअल में हुआ क्या कि जो कोरोना की वजह से अभी अभी कोरोना की वजह से बहुत सारी जगह पर लॉकडाउन लगा है, जिससे वहाँ की जो क्लासेस हैं यानी जो स्कूल है वो नहीं चल पा रहे हैं और ऐसे में फिर कई सारी प्रॉब्लम्स आती हैं टीचर्स के लिए भी और स्टूडेंट्स के लिए भी। इसीलिए हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने वहाँ के थर्टी परसेंट कोर्स को कट कर दिया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रम्मी और पोकर जैसे ऑनलाइन गेम्स पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का जो गवर्नमेंट है, उन्होंने अभी जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने कई सारे चाइनीज़ ऐप को बैन कर दिया है। तो बस उसी के बेस्ड पर आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने रम्मी और पोकर जैसे जो ऑनलाइन गेम्स हैं, उनको भी बंद कर दिया है। इसकी वजह क्या है कि ये जो है, जो स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो यूथ है, उनको डिस्टर्ब कर रहा है। तो इसीलिए आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने रम्मी और पोकर जैसे ऑनलाइन गेम को बैन कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे बोर्ड के नए सीईओ कौन बनाए गए? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा मुकेश कुमार यादव। मुकेश कुमार यादव को अभी भारतीय रेलवे का नया सीईओ बनाया गया है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि ये अभी तक यानी कि प्रेजेंट टाइम में भी विनोद कुमार यादव भारतीय रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं। और अब रेलवे ने ये डिसाइड किया है कि जो चेयरमैन होगा उसी को सीईओ भी बोला जाएगा, यानी कि वो दोनों काम वही करेगा। तो अब भारतीय रेलवे के नए सीईओ बने हैं विनोद कुमार यादव। इस समय के भारतीय रेलवे जो मंत्री हैं, उनका नाम है पीयूष गोयल। अगला क्वेश्चन है, रूस ने किस देश के साथ में नो आर्म्स सप्लाई पॉलिसी जारी कर दी है? इस क्वेश्चन का आंसर होगा पाकिस्तान। पाकिस्तान देश के साथ में जो है रूस ने नो आर्म्स सप्लाई पॉलिसी को लागू कर दिया है। इस समय यूएई में, सॉरी, संघई सहयोग संगठन में इस समय जो है सभी देश के रक्षा मंत्रियों की बैठक चल रही है। और इस रक्षा मंत्री की बैठकों में डिसाइड किया गया है कि जो रूस देश है वो अब पाकिस्तान को कोई भी बड़े हथियार सप्लाई नहीं करेगा। और ये जो है अब इसी का नाम है नो आर्म्स सप्लाई पॉलिसी। और अब ये लागू कर दिया है रूस देश ने पाकिस्तान देश के साथ में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के शीर्ष अदालत ने विधवा महिलाओं को कृषि क्षेत्र में बराबरी का अधिकार देने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा बांग्लादेश। बांग्लादेश की जो सुप्रीम कोर्ट है, उसने अभी एक जो है नया नियम निकाला है कि वहाँ की जितनी भी विधवाएँ होंगी, उनको उनके दिवंगत पति की जो संपत्ति है, उसमें जो कृषि योग्य भूमि है और जो गैर कृषि योग्य भूमि है, उन दोनों में बराबरी का अधिकार दिया जाएगा। वे अपने जीवन काल में इसका अपने हिसाब से उपयोग कर सकती हैं। और ये आदेश जारी किया है बांग्लादेश ने। तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और यहाँ की जो करेंसी है वो है टका। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर लगे प्रतिबंध को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा 30 सितंबर।
वैसे तो इस समय वैसे भी ऑनलाइन मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें हैं उन पर बैन लगा हुआ है और अब इस जो प्रतिबंध को बढ़ा करके 30 सितंबर तक कर दिया गया है। अब 30 सितंबर तक कोई भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बजाज एलियंस के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? इस क्वेश्चन का आंसर होगा आयुष्मान खुराना। आयुष्मान खुराना को अभी जल्दी में बजाज एलियंस ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा आयुष्मान खुराना। ये थे आज की सभी करंट अफेयर और उनसे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब हम आपको बताते हैं आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आंसर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें आपको पता है यानी डिटेल्स, तो पूरा आंसर डिटेल के साथ में कमेंट बॉक्स में लिखना है। किस राज्य सरकार ने वार्षिक परीक्षाओं के सिलेबस में 30% की कटौती की है? इस क्वेश्चन के चार ऑप्शंस हैं और सही ऑप्शन चुन के आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।